आज के इस video के अंदर हम DOL starter मतलब कि direct Online starter के ऊपर बात करने वाले हैं। दोस्तों इस video को देख लेने के बाद में मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप कभी भी आपके इंडस्ट्री में, आपके घर पे कभी भी DOL starter को आसानी से क्रिएट कर पाओगे। मतलब कि अगर आपको किसी ने इस तरीके का contactor, रिले, स्टार्ट करने के लिए बटन, मोटर को स्टॉप करने के लिए बटन दे दिए ना, तो आप आसानी से आपकी मोटर को DOL starter पे चला पाओगे। आपको किसी भी प्रकार की किसी भी आदमी से मदद लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अब आखिरकार इन सभी चीजों को कैसे जोड़ा जाता है, इनकी वायरिंग कैसे की जाती है, उसी के ऊपर आज की इस video में हम बात करेंगे। तो बिना ज्यादा देर करे video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों DOL starter की वायरिंग को आप अच्छे से समझ जाए, इसके लिए मैं यहाँ पर एक वंडर शेयर के EdrawMax सॉफ्टवेयर को उपयोग में लूंगा। इस सॉफ्टवेयर की मदद से हम आसानी से किसी भी प्रकार की ड्राइंग को, वायरिंग को कर सकते हैं। इस सॉफ्टवेयर का आप और भी किस तरीके से फायदा उठा सकते हैं उसके ऊपर हम आगे और भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी के केस में हम DOL starter के ऊपर बात कर लेते हैं। तो अभी हमको इस सॉफ्टवेयर में वायरिंग बनाना सीखना है, तो इसके लिए सॉफ्टवेयर के अंदर हम इस न्यू सेक्शन में जाएंगे। न्यू सेक्शन में जाने के बाद में हमें इंजीनियरिंग से रिलेटेड ड्राइंग चाहिए ना, तो इंजीनियरिंग की ड्राइंग में जाएंगे और यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में चले जाएंगे। तो इस पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको कई तरीके की ड्राइंग देखने को मिल जाती है। ये सारे जो भी डायग्राम है, जैसे यहाँ लिखा है basic circuit diagram, basic circuit diagram 3, 4, 5, इसके अलावा हमारा कंट्रोल सिस्टम, ये सभी जो भी डायग्राम है ना, ये सब आपको यहाँ पे प्री बिल्ड मिल जाते हैं। मतलब कि अगर आपको कुछ इस तरीके के डायग्राम की जरूरत है कहीं पर, तो आपको इस तरीके के पूरे डायग्राम क्रिएट नहीं करना, आपको सिर्फ इस डायग्राम पे क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद में आपके पास में पूरी ऑलरेडी बनी हुई टेम्पलेट मिल जाएगी। आप इसके अंदर अपने हिसाब से डायरेक्ट एडिट कर सकते हो और आप डायरेक्ट इसको सेव करके किसी को भी भेज सकते हो। लेकिन अभी केस में हमें इस डायग्राम से कोई भी मतलब नहीं है, अभी हम अच्छे से प्रैक्टिकल समझना चाहते हैं। तो इसके लिए अभी हम क्या करते हैं, हम एक न्यू पेज को क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों अब आपके सामने इस तरीके का एक ब्लैंक पेज मिल चुका है। अभी इस ब्लैंक पेज पे हम कैसे प्रैक्टिकल वायरिंग डायग्राम सीखेंगे, तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ इमेज को इंपोर्ट कर लेता हूँ। मतलब कि हमको DOL starter बनाते समय किन किन चीजों की आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि मोटर हो गई, हमारी overload रिले हो गए, contactor हो गए, एमसीबी हो गई और हमारे स्टार्ट स्टॉप के बटन हो गए। तो इन सभी चीजों की हमें जरूरत पड़ेगी। तो मैं क्या करूंगा, हमारी इन सभी चीजों को हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर ओपन कर लूंगा। तो यहाँ पे हमारे सॉफ्टवेयर के अंदर सभी चीजें आ चुकी है। इसमें हमारा क्या क्या चीजें हैं, तो एक हमारी एमसीबी है जो कि हमारे सिस्टम को प्रोटेक्शन, हमारी मोटर को प्रोटेक्शन देने का काम करेगी। इसके अलावा हमारे पास में एक contactor है, एक रिले है। इसमें जो हमारा यह contactor होता है, इस contactor का काम यह होता है कि जैसे हम इस हमारे इस स्टार्ट वाले बटन को दबाए, हमारे ग्रीन वाले बटन को दबाए, तो हमारा ये contactor स्टार्ट हो जाए और हमारी मोटर को ऑन कर ले। इसके अलावा बीच में यहाँ पे एक overload रिले है, इसका क्या काम है वो भी आप जान लीजिए। हमारी जो ये overload रिले होती है ना, ये overload रिले हमारी इस मोटर को प्रोटेक्शन देने का काम करती है। जिस तरीके से हमारी जो एमसीबी आपने देखी, ये क्या कर रही है, हमारी ये मोटर जब भी ज्यादा करंट लेगी, हमारे इधर जब भी शॉर्ट सर्किट होगा, तो हमारी एमसीबी ऑटोमेटिक ट्रिप होकर हमारे सिस्टम को बचा लेगी। इसी तरह दोस्तों ये जो overload रिले होती है, ये भी हमको प्रोटेक्शन देने का काम करती है। हमारी जो मोटर है, हमारे इस मोटर को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन आप बोल सकते हो कि इस overload से मिलेगा। अगर आपको इसके बारे में डिटेल में जानना है कि आपके overload और एमसीबी में क्या डिफरेंस है, तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी video बना रखा है, आप वो video को video के एंड स्क्रीन जाके देख सकते हैं। अभी के लिए दोस्तों हम इस video को बिना लंबा करें डायरेक्ट हमारी वायरिंग के ऊपर बात करेंगे, मतलब कि कैसे हम इन सभी चीजों को जोड़े, कैसे हम इन सभी की एक साथ में वायरिंग करें कि हमारी मोटर अच्छे से रन हो जाए DOL starter पे। लेकिन इसके पहले मैं आपको एक और चीज बता देना चाहता हूँ कि अभी जो मैं आपके सामने सॉफ्टवेयर यूज कर रहा हूँ, इस सॉफ्टवेयर को अगर आप डाउनलोड करके इन सभी चीजों की खुद वायरिंग करके प्रैक्टिकल सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस सॉफ्टवेयर के साथ में आपको फ्री ट्रायल मिल जाती है, तो आप आसानी से बिना कोई स्टार्टिंग में पे करें इन सभी चीजों को प्रैक्टिकल करके भी सीख सकते हैं। और इसके अलावा अभी तो हम यहाँ पर फिजिकल एमसीबी, हमारे contactor, रिले, मोटर, इन सभी को यूज कर रहे हैं ताकि हम प्रैक्टिकल तरीके से समझ पाए। लेकिन अगर आप इन पिक्चर की जगह यहाँ पर अगर आप सिंबल यूज करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। यहाँ पर आपको यहाँ पे ऊपर सिंबल का ऑप्शन दिख रहा है, इस सिंबल के ऑप्शन में जाके यहाँ पे आपको प्री डिफाइंड लाइब्रेरी मिलेगी। इसके अंदर से आप डायरेक्ट इजीली इलेक्ट्रिकल के सिंबल को देख सकते हैं। यहाँ पर इलेक्ट्रिकल आपको कई सारे सिंबल देखने को मिलेंगे। इनमें से अगर आपको किसी भी सिंबल की जरूरत पड़ती है तो आप यहाँ से डायरेक्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करके यूज कर सकते हो। यहाँ पर इस सॉफ्टवेयर के अंदर आपको छब्बीस हजार से ज्यादा सिंबल देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों अभी इस सॉफ्टवेयर के ऊपर हम ज्यादा बात नहीं करते, अभी हम हमारी वायरिंग के ऊपर बात कर लेते हैं। तो जब भी आप कभी DOL starter की वायरिंग कर रहे होंगे तो आपके सामने भी इस तरीके से ऑलरेडी three phase one neutral हो सकता है या फिर ओनली three phase की सप्लाई हो सकती है। तो अब आपको क्या करना है, हमारी जो मेन सप्लाई है इस सप्लाई को लाके आपको इस एमसीबी में जोड़ देना है। तो अब हम क्या करते हैं, हमारी जो मेन सप्लाई, इस मेन सप्लाई को लाके हमारी एमसीबी में जोड़ देते हैं। तो हमने हमारी मेन सप्लाई से यहाँ पे रेड phase को ले लिया है। इसके बाद में हम हमारे येलो phase को भी एमसीबी में जोड़ देते हैं। तो यहाँ से हम येलो phase को लेके एमसीबी में जोड़ देंगे। इसके बाद में हम यहाँ पे ब्लू phase को कनेक्ट कर लेंगे और इसके साथ में आखिरी के अंदर हमको न्यूट्रल भी जोड़ना है, तो हम यहाँ से लेके न्यूट्रल को भी डायरेक्ट जोड़ लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको भी सबसे पहले आपकी जो भी मेन सप्लाई है उस मेन सप्लाई को एमसीबी में लाके जोड़ देना है। अब जो हमारी एमसीबी में सप्लाई आ गई, इस सप्लाई को आपको क्या करना है, हमारा जो contactor होता है इस contactor में ले जाके जोड़ देना है। अभी आप जब भी contactor देखते हो तो contactor में आपको कई सारे टर्मिनल देखने को मिलते हैं। तो अब आप किस टर्मिनल में लाके यहाँ पे हमारा रेड येलो ब्लू phase को जोड़ेंगे तो मैं आपको बता देता हूँ। जो भी हमारी ये मेन एमसीबी है, इस मेन एमसीबी में three phase की सप्लाई है। इस three phase की सप्लाई को जो आपका रेड phase है, इस रेड phase को आपको ये L one, L two, L three इनमें लाके जोड़ना है। तो अभी हम इस चीज को प्रैक्टिकली कर ही लेते हैं। हमारी एमसीबी की एक साइड सप्लाई आ चुकी है, दूसरी साइड से आउटपुट निकल गया। इस आउटपुट को हम ले जाके एक मेन contactor में लगा देंगे जो कि हमने हमारे L1 पे जोड़ दिया है। दूसरा phase हम ले जाके हमारे L2 पे जोड़ देंगे और इसके बाद में हमारा जो तीसरा phase है, तीसरे phase को ले जाके हम हमारे L3 में जोड़ देंगे। तो हमने L3 पे जोड़ दिया। दोस्तों यहाँ पे आपको ब्लैक कलर दिख रहा है तो इसकी वजह से आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, तो यहाँ से नीचे चेंज कर देते हैं। यहाँ पे इसको रेड, इसको हम येलो कर देंगे और थर्ड phase हमारा ब्लू कलर का है तो हम यहाँ पे इसे ब्लू कलर कर देंगे। तो दोस्तों अभी तक हमने क्या किया है, हमारी जो मेन सप्लाई, इस मेन सप्लाई को सबसे पहले एमसीबी में जोड़ा। एमसीबी में जोड़ लेने के बाद में हमारा जो एमसीबी का आउटपुट है, उस एमसीबी के आउटपुट से जो रेड येलो ब्लू तीनों phase निकले, उसको हम हमारे contactor के L one, L two, L three पे लाके जोड़ेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, ये जो N O N C point है इस पे आपको लाके नहीं जोड़ना, आपको L one, L two, L three में लाके जोड़ना है।
इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट चीज आपको क्या करनी है, आपके पास में जो भी रिले है, इस तरीके की रिले आपके पास में होगी जिसे हम OLR बोलते हैं, overload रिले बोलते हैं। तो इस overload रिले को आपको आपको इस contactor से कनेक्ट कर देना है। मतलब कि आपको यहाँ पे दिख रहा है टी वन, टी टू और टी थ्री, मतलब कि इसका मतलब क्या है, terminal one, terminal two, terminal three. इन तीनों टर्मिनल के यहाँ से आपको स्क्रू को ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद में आपकी जो रिले, इस रिले को ले जाके इसके अंदर contactor के अंदर डाल देंगे और वापस से क्या करेंगे, हमारे जो स्क्रू है इस स्क्रू को टाइट कर देंगे और हमारी इस तरीके से रिले कनेक्ट हो जाएगी। रिले को कनेक्ट कर लेने के बाद में आपके पास में आखिरी चीज बचेगी जो कि मोटर को जोड़ना है। तो आप क्या करेंगे, हमारी जो रिले का आउटपुट है, इस रिले के आउटपुट में T one, T two, T three लिखा हुआ है ना, इस T one, T two, T three से ले जाके वायर को आप आपकी मोटर से जोड़ देंगे। मतलब कि हमारे जो मोटर के ऊपर टर्मिनल बॉक्स होता है जिसके नाम को RYB लाके जोड़ना है, तो उसको आपको क्या करना है, इस रिले का जो आउटपुट है, इस रिले के आउटपुट में T one, T two, three लिखा हुआ है ना, इससे ले जाके आपको मोटर पे जोड़ देना है। तो दोस्तों अभी इतनी देर में हमने क्या किया, तो आपको पता होना चाहिए कि अभी तक हमने हमारे DOL starter की power wiring को कंप्लीट कर लिया है। दोस्तों आपको एक बात पता होनी चाहिए कि हमारी जो DOL starter होता है, इस DOL starter की दो वायरिंग होती है। एक को हम power wiring बोलते हैं, सेकंड को हम हमारे Control wiring बोलते हैं। आखिरकार पावर और कंट्रोल में क्या डिफरेंस है, तो सिंपल सा डिफरेंस है, हमारी जो मोटर को चलने के लिए रेड, येलो, ब्लू phase की आवश्यकता होती है, उसकी वायरिंग करने को हम power wiring बोलते हैं। तो अभी के केस में हमने यही किया, हमने हमारे एमसीबी से आउटपुट निकाला जो कि contactor में डाला और इस contactor में हमने हमारी रिले को लगा दिया और फिर बाद में रिले से जो आउटपुट निकला उसको हमने हमारी मोटर जोड़ दिया। तो अभी तक हमने मेन चीज क्या करी, हमने हमारी power wiring को कंप्लीट किया। लेकिन अब हमें क्या करना है, हमें हमारी Control wiring को करना है। तो Control wiring करने के लिए क्या करते हैं, तो दोस्तों कंट्रोल का मतलब ही आपको सिंपल सा क्लियर हो रहा होगा। कंट्रोल का मतलब होता है कि हमारी जो चीजें हमने करी इनको कंट्रोल करना, मतलब कि इनको चालू करना, इनको बंद करना, अपने अनुसार ऑपरेट करना हमारा कंट्रोल कहलाता है। तो अभी के केस में अगर हम हमारी मोटर को ऑन करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, हम यहाँ पर दो स्विच को लगाएंगे, एक हमारे स्टॉप के बटन को जो कि मोटर को बंद करने का काम करेगा और दूसरा हमारे मोटर का स्टार्ट बटन जो कि हमारी मोटर को ऑन करने का काम करेगा। तो दोस्तों इसकी वायरिंग को कैसे किया जाता है ये भी काफी ज्यादा आसान है, आपको कुछ भी नहीं करना। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको एक phase को लेना है। कई केसेस में हम क्या करते हैं, हमारी एमसीबी के आउटपुट जो phase निकल रहा होता है यहीं से एक phase को ले लेते हैं। आप किसी भी एक phase को ले सकते हैं, आप रेड को ले लो, येलो को ले लो, ब्लू को ले लो, कोई भी दिक्कत नहीं है। आप क्या करेंगे, किसी भी एक phase को ले सकते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, हमने यहाँ पर एक रिले को लगाया है जो कि आपको मैंने स्टार्टिंग बताया था कि हम एक overload रिले को लगा रहे हैं जो कि हमारे सिस्टम को प्रोटेक्शन देने का काम करेगा। सबसे पहले हम हमारी कंट्रोल की वायरिंग इस रिले से शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या आप करेंगे, जो भी अगर आपको किसी भी एक phase की जरूरत है आप उस एक phase को उठाएंगे। हम हमारे इस एमसीबी के आउटपुट से एक phase को उठा लेते हैं और इस phase को उठा के आपको क्या करना है, आपकी जो रिले का एनसी टर्मिनल है इस एनसी टर्मिनल में ले जाके जोड़ देना है। तो अभी केस में मैंने भी यही किया, हमारे एमसीबी के आउटपुट जो तीन phase निकल रहे थे इसमें से किसी भी एक phase को लिया। यह जो हमने यहाँ से phase लिया ये हमारी कंट्रोल की वायरिंग करने के लिए ले रहे हैं ताकि हम आगे जाके स्टार्ट और स्टॉप बटन की मदद से मोटर को ऑन ऑफ कर पाए। तो इसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप भी इस तरीके से एक phase उठाएंगे और उस phase को ले जाके आपको सबसे पहले रिले के एनसी टर्मिनल में जोड़ देना है। इसके बाद में आपको क्या करना है, हमारी जो रिले, इस रिले का जो दूसरा एनसी है इस दूसरे एनसी से एक और वायर को वापस से लेना है। तो अभी हम क्या करते हैं, वापस से एक वायर को लेते हैं रिले के दूसरे एनसी से, और इस वायर को ले जाके हमारा जो स्टॉप बटन है इस स्टॉप बटन में ले जाके आपको जोड़ देना है। तो दोस्तों ऐसा करते ही अब हमारा जो phase है यह phase हमारे स्टॉप बटन तक आ जाता है। अब इसके बाद की आगे वायरिंग क्या होगी, तो काफी ज्यादा सिंपल है। आपको क्या करना है, वापस से एक वायर लेना है, कनेक्टर लेना है और कनेक्टर लेने के बाद में हमारा जो phase स्टॉप बटन तक आ चुका है इसके आउटपुट से आपको एक phase लेना है और उसको ले जाके हमारा जो स्टार्ट बटन है इस स्टार्ट बटन के पीछे टर्मिनल पे ले जाके जोड़ देना है। तो इसे भी अब हमने कर लिया है। अब हमारा जो phase है वो स्टार्ट बटन तक आ गया है। अब जैसे हम इस स्टार्ट बटन को दबाएंगे तो हम क्या करना चाहते हैं, हमारे इस contactor को ऑन करना चाहते हैं। तो हम क्या करेंगे, जो हमारा यह है स्टार्ट बटन है इस स्टार्ट बटन के आउटपुट से एक वायर को उठाएंगे और उसको ले जाके हम हमारे contactor जो ए वन टर्मिनल है इस ए वन टर्मिनल से ले जाके जोड़ देंगे। तो दोस्तों अभी हमारी ड्यूल स्टार्टिंग Control wiring लगभग लगभग हो चुकी है। अगर आप इस स्टार्ट बटन को दबाएंगे तो आपकी ये मोटर ऑन हो जाएगी, लेकिन इसमें यहाँ पे एक प्रॉब्लम अभी बाकी है। क्या प्रॉब्लम बाकी है, अभी हमने हमारे इस contactor को न्यूट्रल नहीं दिया है। जैसा कि आपको दिख रहा है हमारे contactor, इस contactor पे क्या लिखा हुआ है ए वन और ए टू टर्मिनल। ये जो कहीं पे भी अगर आपको ए वन ए टू देखने को मिलता है ना, तो इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब ये होता है हमारा जो भी ये प्रोडक्ट पे लिखा हुआ है, जैसे इस contactor पे लिखा हुआ है ए वन ए टू, तो इसका मतलब ये इस contactor को चलने के लिए इसमें ए वन पे और ए टू पे सप्लाई लाके जोड़नी है। अब हमारे contactor कितनी सप्लाई चलेगा, तो उदाहरण के लिए मान लेते हैं हमारे जो contactor है इस पे लिखा हुआ है ये दो सौ बीस वोल्टेज पे चलेगा, मतलब कि एक phase और एक न्यूट्रल पे चलेगा। तो अभी के केस में हमने क्या किया, हमारे इस contactor को phase तो दे दिया जो कि हमने हमारे स्टार्ट स्टॉप बटन की मदद से दिया है, जो कि हम कंट्रोल करने के लिए उपयोग में ले रहे हैं। तो अब हम क्या करेंगे, हमारे इस contactor पे न्यूट्रल भी लाके जोड़ देंगे। तो न्यूट्रल हमको ए टू पे लाके जोड़ना है। तो अभी हमारे पास में यहाँ पे इस जगह न्यूट्रल है, तो मैं क्या करूंगा, हमारी एमसीबी से एक वायर को उठा लूंगा और इस वायर को ले जाके मैं हमारे ए टू टर्मिनल पे जोड़ दूंगा। ऐसा करते ही हमारे इस कॉन्टेक्ट दो सौ बीस पूरे वोल्टेज मिल जाएंगे। जैसे हम हमारे स्टार्ट बटन को दबाते हैं, मतलब कि हमारी Control wiring अब हो चुकी है। जैसे हम इस स्टार्ट बटन को दबाएंगे हमारे contactor ऑन हो जाएगा, क्योंकि इसे न्यूट्रल डायरेक्ट मिल रहा है और हमारा जो phase है वो हमारे इस स्टार्ट बटन के दबाते ही मिल जाएगा। तो हमारे इस contactor को दो सौ बीस वोल्टेज जैसे ही मिलेंगे हमारा ये contactor ऑन होगा और हमारी मोटर चलने लग जाएगी। तो इस तरीके से हमारा ड्यूल स्टार्टर लगभग कंप्लीट हो चुका है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर अभी भी एक प्रॉब्लम बाकी है। प्रॉब्लम क्या बाकी है, तो प्रॉब्लम यह बाकी है कि जब तक आप आपके इस स्टार्ट बटन को दबाओगे तब तक ही आपकी मोटर ऑन होगी, तब तक ही आपका contactor ऑन होगा। जैसे आप इस स्टार्ट बटन को छोड़ दोगे, दबाना छोड़ दोगे, आपकी मोटर वापस से बंद हो जाएगी। तो यह प्रॉब्लम क्या है, तो इस प्रॉब्लम को बोलते हैं हमारी होल्डिंग नहीं हो रखी। तो अब इस प्रॉब्लम से हटने के लिए हमें हमारे इस contactor की होल्डिंग करनी पड़ेगी। मतलब कि अब हम यह चाहते हैं कि एक बार हमने इस स्टार्ट बटन को बस दबाया और हमारा contactor ऑन हो जाना चाहिए, जिसकी मदद से हमारी मोटर ऑन हो जानी चाहिए और मोटर हमारी चलती रहनी चाहिए। ये मोटर हमारी तब तक चलती रहनी चाहिए जब तक हम इस स्टॉप बटन को नहीं दबाते। तो ये चीज अब हम चाहते हैं, तो इसके लिए हम होल्डिंग करेंगे। तो होल्डिंग कैसे करेंगे, तो होल्डिंग करना काफी ज्यादा आसान है। आपको आपके contactor में सिर्फ एनओ टर्मिनल की एक आवश्यकता होगी। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे एक एनओ लिखा हुआ है और इसका दूसरा एनओ ये रहा।
तो आपको क्या करना है, ये जो दोनों एनओ है ना, इन दोनों एनओ की मदद से आप आसानी से होल्डिंग को कर पाओगे। तो आपको क्या करना है, आपके contactor में जो हम एक A1 terminal पे जो फेस लेके आए हैं, फेस को ले जाके आपको contactor के एनओ टर्मिनल पे जोड़ देना है। तो अभी मैंने यही चीज करी है, A1 पे जो फेस आ रहा है इस फेस को ले जाके एन, एनओ टर्मिनल पे जोड़ना है। यहाँ पे एनसी पे नहीं जोड़ना है, इस बात का आपको ध्यान है ये एनओ टर्मिनल पे फेस ले जाके जोड़ देना है। इसके बाद एक और चीज आपको क्या करनी पड़ेगी, आपके पास में अभी क्या हुआ, एक और एनओ टर्मिनल खाली है, ये दूसरा एनओ टर्मिनल है, इस एनओ टर्मिनल से एक वायर को उठाएंगे आप और उस वायर को आप क्या करेंगे, हमारा जो स्टार्ट बटन है, यह जो हमारा स्टार्ट बटन है, इस स्टार्ट बटन के पहले ले जाके जोड़ देंगे। तो मैंने क्या किया, ये जो एनओ टर्मिनल है, इस एनओ टर्मिनल से एक वायर को उठाया और स्टार्ट बटन के पहले ले जाके जोड़ दिया। अब दोस्तों ऐसा करते ही क्या हुआ, हमारी होल्डिंग पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। अब जैसे ही अगर आप एक बार स्टार्ट बटन को दबाते हैं तो भी आपकी मोटर कंटिन्यू ऑन रहेगी, चाहे आप इस स्टार्ट बटन को छोड़ भी दे तो आपकी मोटर कंटिन्यू ऑन होगी। और ये मोटर तब तक ऑन रहती है जब तक हम हमारे स्टॉप बटन को नहीं दबाते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से हमारी जो DOL starter की वायरिंग है ये पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। इसके अंदर हमने power wiring को भी कर लिया है, Control wiring को भी कर लिया है। मतलब कि आपको बस इस तरीके से वायरिंग करनी है और आप आपकी मोटर को आसानी से DOL starter पे चला पाओगे। अगर अब हम थोड़ा इस सॉफ्टवेयर के बारे में बात करें तो जो हमने इस ड्रॉइंग को बनाया ये हमने वंडरशेयर के EdrawMax सॉफ्टवेयर के अंदर बनाया है। अभी इस सॉफ्टवेयर का जो सबसे अच्छा फायदा है जिसकी वजह से मैं इस सॉफ्टवेयर को यूज करता हूँ, तो वो मेन ये है कि अगर मैं इस डायग्राम को सेव करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं इसे सेव करूंगा और ब्राउजर के अंदर मैं किसी भी फॉर्मेट में इसको सेव कर सकता हूँ। मैं चाहूँ वीडियो फॉर्मेट में, पीडीएफ फॉर्मेट में, मैं चाहूँ तो पावर पॉइंट में, वेक्टर में, किसी भी चीज में मैं इसको सेव कर सकता हूँ। इसके अलावा दोस्तों दूसरी चीज सॉफ्टवेयर की यह है कि इस सॉफ्टवेयर को मैं हमारे इस कंप्यूटर के अंदर यूज करने के अलावा हमारे ब्राउजर के अंदर ऑनलाइन भी यूज कर सकता हूँ। मतलब कि जरूरी नहीं है कि मैं इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करूं। अगर आप भी इस सॉफ्टवेयर को यूज करना चाहते हैं तो आप आसानी से ऑनलाइन जाके भी इस सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हैं। ऑनलाइन कैसे यूज करेंगे तो इसका लिंक आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप वहां पे जाइए, आप डायरेक्ट आपकी जो ब्राउजर है इस ब्राउजर में जाके भी इस सॉफ्टवेयर को यूज कर सकते हैं। अगर आप वहां से इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो डाउनलोड का लिंक भी आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कीजिए। आपके मैक में, आपके विंडोज में भी इस सॉफ्टवेयर को आसानी से चला सकते हैं। अगर आप इस सॉफ्टवेयर को अभी डाउनलोड कर लेंगे तो आपको काफी ज्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। क्या बेनिफिट देखने को मिलेगा, तो अभी जो ये सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर पे एक कैंपेन चल रहा है जो कि है बैक टू स्कूल कैंपेन। इस कैंपेन के अंदर स्टूडेंट को और टीचर को दोनों को काफी बड़ा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है इनके प्राइस के अंदर। वैसे दोस्तों ये जो सॉफ्टवेयर है, ये सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पूरी तरीके से फ्री है, आप इसे फ्री में डाउनलोड करके इसका यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आप भविष्य में इससे जाके अर्निंग करते हो, आप बड़े-बड़े प्रोजेक्ट लेते हो, तो उस केस में आप इसे बाय भी कर सकते हो। लेकिन स्टार्टिंग केस में आप इसे फ्री में डाउनलोड करके इसका ट्रायल लीजिए। अगर मैं आपको इसको डाउनलोड करने का बताऊं तो आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक तो मिल ही जाएगा। इसके बाद में आप इनकी वेबसाइट पे डाउनलोड बटन पे जाएंगे। डाउनलोड बटन में जाने के बाद में EdrawMax लिखा हुआ है, इस EdrawMax पे क्लिक करके यहाँ पे ट्राई इट फ्री पे क्लिक कर देंगे और ट्राई इट फ्री पे क्लिक करते हैं ये सॉफ्टवेयर आपका डाउनलोड होने लग जाएगा और इसे डाउनलोड करने के बाद में आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए और फिर इस सॉफ्टवेयर को ओपन करके आप इस तरीके से बेहतरीन से बेहतरीन डायग्राम को इस सॉफ्टवेयर की मदद से बना सकते हैं। अगर सॉफ्टवेयर में डायग्राम बनाते समय आपको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो आप प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बताइए, आप मुझे स्क्रीनशॉट भेज सकते हैं ताकि मैं आपकी पूरी मदद कर पाऊंगा कि आप इस सॉफ्टवेयर को बेहतर तरीके से उपयोग कर पाओ। तो आप इस सॉफ्टवेयर को एक बार के लिए फ्री में डाउनलोड करके इसका यूज करके देखिए। आपको ये सॉफ्टवेयर कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको आज का यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति आप इलेक्ट्रिकल आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। electrical video सर आप इंजीनियर पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।